चलो खाना खाने, वहाँ पे बैठो, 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 हाँ, अब खाना खाते खाते मेरी एक बात सुनो, सुनो, जो लोग बोलते हैं कि जो विदेशी नसले के श्वान हैं, उनके लिए कि भईया, डॉक की गलती नहीं थी, डॉक की गलती नहीं थी, डॉक की गलती नहीं थी, उन लोगों के लिए ये मैसेज है कि माना कि डॉग की गलती नहीं थी पर इंसान की जो गलती थी उसका खामे आजाए भी तो डॉग को भुगतना पड़ रहा है ना आप बताईए जो पिडबुल जिसको की गोली मार दी गई पहले भी हमने कई वीडियोज देखे हैं जब डॉग अटैक करता है उसको चपलों से जूतों से कुर्सी से पानी से डंडों से इतना मारा जाता है तो जो ट्रेनिंग है कौन सा इंसान घर के अंदर डॉग को किस तरीके से रख रहा है खाना खिलाता है की नहीं, पानी पिलाता है की नहीं, प्यार का व्यवहार करता है की नहीं, शोशलाइज होने देता है की नहीं अकेले बंद करके रखता है, बान के रखता है कि सबके साथ में मिलने जुलने देता है ऐसी जो सारी डीटेल्स हैं उसका audit कौन करेगा किस-किस घर में जाएंगे और कैसे कैसे चेक करेंगे जब हमें पता है कि पिडबुल नसल का जो श्वान होता है उसे भूका रखा जाए प्यासा रखा जाए और लोगों के साथ में शोशलाइज नहीं करा जाए तो वो एक टिकलिंग बॉम बन जाते हैं एक बार किसी का जबड़ा अपना जो जबड़ा किसी के पाउं में फसा लिया किसी चीच को अपने मुह में ले लिया उसके बाद में वो जबड़ा लॉक कर लेते हैं और 15-15-20-20 मिर्ट तक उसको छोड़ते ही नहीं है तो माना की ग कहारत देश के ऐसे मीठे-मीठे लड़ू बाबू बैठे हुए है चार करोड घरों के इंतजार में प्यार भरे घरों के इनतजार में वो तो बैठे हुए हैं और वो वहां पर हरियाना के अंदर में दो बिडबुल अमेरिका से बुलवाए गए कहां तक तरकिस जिनों संगत है कि हमारे देश में 4 करोड लड़ू बबू होते हुए भी 2 लड़ू अमेरिका से आए बहुत नाइंसाफी है इसलिए कुछ खतरनाथ नसल के डॉक्स का प्रतिबन बहुत जरूरी है क्योंकि खाम्याजा दो तरीके से होता है पहला ये कि जो लड़ू डॉग बाइट करता है वो कुरूरता का शिकार बन जाता है और दूसरा ये कि काटता एक लड़ू बबू है पर बदनाम 4 करोड लड़ू बबू हो जाते हैं असलीब, जाते हैं जाए भारत